नमस्कार, स्वागत है आप सभी का TCS PATHSHALA पर। और आज हम लोग ज्योग्राफी की चौथी क्लास पढ़ रहे हैं और यहाँ पर हम लोग क्या कहते हैं, बात करेंगे बॉर्डरिंग स्टेट के बारे में। मतलब इसके पहले जो तीन लेक्चर हम लोग पढ़ लिए हैं वहाँ पर हम लोगों ने लोकेशन, साइज़ और बॉर्डरिंग स्टेट के बारे में बात की थी। कुछ चीज़ें बची हुई थी जिन्हें आज कंप्लीट करेंगे। आप सभी जानते हैं कि ये एक नई सीरीज़ है जो कि आज चौथे लेक्चर में हम लोग हैं। इससे पहले कि हम लोग लेक्चर को शुरू करें, कुछ चीज़ें हैं जो आपको बतानी है। एक करंट अफेयर्स का सीरीज़ जो है वो हम लोग चलाते हैं, जिसे आप मिड वीक मैटर के नाम से जानते हैं। मिड वीक मैटर्स इसलिए ना इसका नाम है क्योंकि ये हफ्ते में दो वीडियो बन करके आपके हफ्ते भर का करंट अफेयर्स क्वेश्चन वाइज मिलता है। बहुत इंपॉर्टेंट सीरीज़ है। आप अभी हाल ही में जो परीक्षाएं हुई हैं वहाँ से मैच करेंगे तो बहुत सारे क्वेश्चन सीरीज़ से ही है। तो अच्छा जो है एमसीक्यू चलता है। आप इस चीज़ को चाहें तो फॉलो कर सकते हैं, अपनी परीक्षाओं के लिए बेहतर हो जाएगा। एक और चीज़ है, हम लोग टेलीग्राम पे TCS PATHSHALA के नाम से जो है, जो चैनल है TCS PATHSHALA के नाम से जो चैनल है, इस पर हम लोग रोज़ जो है आपके परीक्षा उपयोगी कुछ कंटेंट देते हैं, जिसमें से एक बहुत अच्छा कंटेंट है कैप्सूल्स आता है रोज़ शाम को, मतलब दवाई आती है। जैसे दवाई खा के आप स्वस्थ रहते हैं, वैसे ही दवा मतलब करंट अफेयर्स वाली दवा खा के आपकी परीक्षाएं बेहतर होंगी। तो आप इस चैनल को भी फॉलो करके अपनी पढ़ाई को बेहतर कर सकते हैं। और ये एक फ्री की क्लास है जो क्या कहते हैं रेगुलर चलेगी और कंप्लीट सोल्यूशन है ज्योग्राफी का। तो अपने दोस्तों के बीच में इसे शेयर कर दीजिए। आप अगर नए हैं तो चैनल से जुड़ जाइए। आपकी राय ज़रूर दीजिएगा इस पूरे लेक्चर को पढ़ने के बाद आपको ये लेक्चर कैसा लगा, कुछ अगर सुधार की आवश्यकता है तो भी बता दीजिएगा, और अगर अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में शेयर करेंगे। ये जानकारी थी। इसके बाद अब हम लोग आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आज की क्लास को अगर हम लोग देखें तो हम लोग बॉर्डरिंग स्टेट में हम लोगों ने पाकिस्तान की बात कर ली थी, अफगानिस्तान की बात कर ली थी, and we have also talked about China ना। चाइना के बॉर्डरिंग डिस्प्यूट के बारे में भी कल वाली क्लास में डिस्कस कर लिया था। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं किसके बारे में, भारत नेपाल सीमा के बारे में। भाई उस दिन जब पढ़ा था हम लोगों ने तो ये पता कर लिया था कितने ऐसे देश हैं जो बॉर्डर जो है शेयर करते हैं India के साथ, उन्हीं में से एक देश है कौन, नेपाल। तो जब भारत नेपाल की सीमा का बात किया जाए तो ये पूर्व पश्चिम की दिशा में देखा जाए तो शिवालिक की तराई के साथ साथ चलता है। अब ये थोड़ा सा जटिल हो जा रहा है कि शिवालिक, तो इसको मैं थोड़ा सा आपके लिए क्लियर कर देता हूँ कि जब हम हिमालय को, वैसे हिमालय को हम पूरा डिटेल में पढ़ेंगे कैसे बना है और क्या-क्या डिवीज़न है ना, रिवर्स का डिवीज़न क्या है, वैसे डिवीज़न सब बताएंगे। लेकिन ऐसे नॉर्मल अगर हम लोग देखें तो जब हम भारत में आ, क्या कहते हैं हिमालय की बात कर रहे होते हैं तो इसको हम लोग तीन भागों में डिवाइड करते हैं, राइट। तो अगर हम लोग इसको कुछ इस तरीके से डिवाइड कर दें, राइट, ये वाला मान लीजिए एक पोर्शन हो गया, इसके ऊपर वाला हिमालय का पोर्शन हो गया और एक ये पोर्शन हो गया। तो इसको हम लोग बोलते हैं ग्रेट हिमालय। और ग्रेट हिमालय के बाद हमारा जो है वो मिडिल हिमालय होता है और उसके बाद हमारा कौन सा होता है, शिवालिक होता है, ठीक है। तो मध्य हिमालय है, महान हिमालय है और शिवालिक हिमालय है। तो ये जो शिवालिक हिमालय है ना, जो नवीनतम फोल्ड है ना, हिमालय एक फोल्ड माउंटेन है, वलित पर्वत है। तो ये यही बात कहना चाह रहा है। आप यहाँ पे ज़रा सा देखिए कि ये जो नेपाल का रीजन है वो शिवालिक की तराई के साथ साथ चलता है, मतलब ये एक्सटेंड किया हुआ है, ठीक है, शिवालिक के साथ साथ जो है इसका एक्सटेंशन हुआ है। एक तरीके से माने तो शिवालिक जो है ये इधर से ही ऐसे श्रेणी गई हुई है। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। भारत के पांच राज्य हैं, कौन-कौन से? Uttarakhand, Uttar Pradesh, Bihar, पश्चिम बंगाल और Sikkim भारत के साथ नेपाल की सीमा को साझा करते हैं। अगर कल कोई पूछ ले भारत के कितने राज्य नेपाल की सीमा से साझा करते हैं या नेपाल की सीमा से लगे हुए राज्य कितने हैं, तो भारत के पांच राज्य हैं जिन्हें दो तरीके से दिखाया गया है। एक इस मैप में भी देख लीजिए, ये आपका नेपाल है ना, दिस पोर्शन। तो नेपाल के जस्ट, नेपाल के जस्ट बगल में अगर हम लोग देखें तो ये पांच राज्य है ना, ये एक Sikkim हो गया, Uttarakhand हो गया, ठीक है। इधर से आप देख रहे हैं तो एक Uttar Pradesh वाला रीजन हो गया, फिर ये Bihar वाला रीजन हो गया, ठीक है। तो दिस कंप्लीट, और ये पश्चिम बंगाल वाला रीजन यहाँ से स्पष्ट हो रहा होगा। देखिए तो ये पांच राज्य जो है, एक राज्य हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया और पांच, ये पांच राज्य जो है वो भारत के जो राज्य हैं वो नेपाल की सीमा से लगते हैं, ठीक है। तो इस मैप से भी क्लियर हो जाएगा, ये वाला पोर्शन ये नेपाल का वो है और ये Uttarakhand. यहीं पर जो रिवर है ना, काली रिवर ना, जिसको लिपुलेख दर्रे से खूब विवाद की स्थिति बन जाती है। कई बार जो नेपाल है वो नया मैप जारी करके हमसे ये बोलता है कि जो आ, काली नदी है ना, दो इसकी शाखा है काली रिवर की, तो वो बोलता है यहाँ तक नेपाल है, हम बोलते हैं यहाँ तक नेपाल है। ये एक विवाद है, आगे चल करके हम लोग पढ़ेंगे। अगली बात जो आपको पढ़नी है, यह सीमा विवाद छिद्रपूर्ण है। छिद्रपूर्ण होने का मतलब है पोरस बॉर्डर है, मतलब बॉर्डर पर कोई ऐसी बहुत शक्ति नहीं है, कोई ऐसा बहुत पाबंदी नहीं है, आप आराम से जो है वो आ जा सकते हैं। तो नेपाल का भारत का जो बॉर्डर है उसमें आसानी से आवागमन होता है। कई बार आप ऐसा देखते हैं, आप घूमते घूमते जो है वो नेपाल जा सकते हैं, ठीक है। नेपाल की तो करेंसी भी जो भारत की करेंसी से थोड़ी सी कमज़ोर है, तो आप यहाँ से अगर दस रुपये लेके जाते हैं तो वहाँ पर वो आपको ट्वेल्व और थर्टीन रुपीज़ में कन्वर्ट हो जाता है ना। तो बहुत से लोग जो है नेपाल घूमने जाते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि जब विदेश जाने के लिए फ़्लाइट की व्यवस्था करने की बात नहीं होती है तो हम पास वाले देश नेपाल में चले जाते हैं, विदेश भी घूम आते हैं और बॉर्डर जो है कोई दिक्कत भी नहीं है वहाँ आने जाने में। तो इस तरीके से नेपाल की जो सीमा, हाँ आप मुझे कमेंट करके बताइए, पहला वीडियो अगर आपने देखा होगा कि भारत नेपाल के साथ कितने किलोमीटर का बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। पहले ही वीडियो में ये बात बताई थी, अगर आपको आ रहा है तो बताइए, नहीं तो ढूंढ करके बताइए, लेकिन कमेंट ज़रूर करिए, बताइए कितने किलोमीटर का बॉर्डर जो है वो साझा करता है। अगला जो बात है वो Bangladesh के साथ भारत की सीमा है, ठीक है। ये खूब बताया गया, सबसे ज़्यादा सीमा जो है Bangladesh के साथ चार हज़ार छियानवे किलोमीटर और सबसे कम सीमा जो है वो भारत के साथ अफगानिस्तान की 106 किलोमीटर की साझा होती है, ठीक है। Bangladesh के साथ भारत जो है वो इतने किलोमीटर की लंबी सीमा साझा करता है, जो कि सबसे लंबी सीमा है अगर विदेश से भारत की सीमा देखी जाए तो। यह सीमा जो है वो किस लाइन से निर्धारित हो रही थी? रेडक्लिफ लाइन से निर्धारित हो रही थी। याद करिए जब पूर्वी पाकिस्तान के रूप में Bangladesh डिवाइड हुआ था, मतलब पश्चिमी पाकिस्तान और पूर्वी पाकिस्तान बना था, तो रेडक्लिफ लाइन ने जो है भारत और पाकिस्तान के बीच में विभाजन किया था। जिस समय भारत पाकिस्तान विभाजित हुआ था तो उस समय जो है बंगाल प्रांत को दो भागों में विभाजित किया गया था, मतलब पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल। तो ये जो Bangladesh वाला रीजन है ना, हाँ, मतलब जो पूरा का पूरा जो बंगाल वाला रीजन था ना, इसको दो भागों में बांट दिया गया था। और ये जो Bangladesh वर्तमान है ना, ये आगे चल करके पूर्वी पाकिस्तान के नाम से जाना जाता था। बाद में जो है वो Bangladesh में युद्ध होता है उन्नीस सौ इकहत्तर में, और उसके बाद Bangladesh जो है वो क्या हो जाता है, भारत का वो अलग से देश बन जाता है, भारत का हिस्सा नहीं है, अलग से देश बन जाता है और Bangladesh के नाम से जाना जाता है। ये Bangladesh का वो रीजन देख रहे हैं। ये जो रिवर आप देख रहे होंगे ये Brahmaputra रिवर है, ठीक है, आगे चल के डिटेल में बात होगी ही। ये आपकी गंगा रिवर है। ये प्रश्न बहुत बार पेपर ने बना पूछा हुआ है कि ये जो Brahmaputra रिवर है, जैसे ही ये मेघालय से जो है Bangladesh में प्रवेश करती है, ठीक है, तो ये किस नाम से जानी जाती है? तो भैया इसका नाम हो जाता है जमुना, ठीक है। और जमुना जब जाकर के गंगा से मिलती है तो दोनों की संयुक्त धारा क्या कहलाती है? पद्मा। और फिर एक रिवर छोटी सी यहाँ पे मिलती है मेघना के नाम से, तब आगे जो इसका आ, क्या कहते हैं माउथ बनता है, डेल्टा बनता है, ये मेघना के नाम से बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है ना। ये एक फैक्ट वैसे रिवर का है, आगे चल के बात करेंगे ही, मैप मिल गया तो हमने आपको बता दिया, ठीक है। तो ये Bangladesh है और इसके बीच की ये दो प्रमुख नदी जो है वो आपने देखी। अगर हम अगले देश की बात करें तो हम लोग बात करते हैं किसके बारे में, भारत और म्यांमार की सीमा के तौर पर। वैसे अगर कभी क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए कि कौन सा ऐसा देश है जिसके साथ भारत की प्राकृतिक सीमा है, तो वो म्यांमार देश ही होता है, ठीक है। यह सीमा मोटे तौर पर Brahmaputra और Irrawaddy नदियों के बीच में जल विभाजक के साथ चलती है। यह घने जंगलों वाले क्षेत्रों से होकर के गुजरती है, जिसे भारत की तरफ Mizo Hills Manipur और Nagaland और म्यांमार की तरफ Chin Hills, Naga Hills और कालाचिन राज्य भी शामिल है। मतलब कि अगर इस पूरी बाउंड्री को देखें तो कौन-कौन सा रीजन शामिल है उसकी बात की जाती है। मैं इसको अगर थोड़ा सा ऐसे प्रैक्टिकली समझाऊं तो बच्चे आपको पता है कि India के रीजन में ये अरुणाचल प्रदेश है और अरुणाचल प्रदेश के बाद देखें तो यहाँ पर तीन राज्य थे जिनको मैंने आपको कैसे याद किया करवाया था, नमामि करके आप इसे याद कर सकते हैं, मतलब Nagaland, Manipur और मिजोरम। और इधर त्रिपुरा एकमात्र ऐसा राज्य है भारत का जो तीन ओर से Bangladesh से घिरा हुआ है। तो ये जो सेवन सिस्टर्स है ना, ये असम हो गया ए आकार का, और यहीं पर जो है वो मेघालय आप देख लेंगे। तो अरुणाचल प्रदेश हो गया, फिर इधर से ऐसे आगे बढ़ेंगे तो कौन सा हो जाएगा, Nagaland, Manipur, मिजोरम। यही बात पीछे वाली स्लाइड कह रही है कि जब हम इसके बॉर्डर की बात करते हैं तो हम लोग किसको देखते हैं, अरुणाचल प्रदेश से भी शेयर कर रहा है, Nagaland से भी शेयर कर रहा है, ठीक है ना, ये Nagaland से शेयर कर रहा है, Manipur से भी शेयर कर रहा है, मिजोरम से भी शेयर कर रहा है। ये कंप्लीट यहाँ से वहाँ तक एक बॉर्डर चलता है जिसको सोलह सौ तिरालीस किलोमीटर की पूरी सीमा जो है म्यांमार के साथ भारत की साझा होती है। ये प्राकृतिक सीमा है, मतलब इसमें कोई भी अलग से डिवीज़न नहीं हुआ है, ना तो कोई बंटवारा किया गया है। हालांकि आप सभी को पता है कि म्यांमार जो है पहले भारत का ही भाग था, बाद में जो है ये अलग होकर के अपना एक अलग देश के रूप में स्थापित होता है। तो हमारे कोई ऐसे डिस्प्यूट नहीं है कि यहाँ पर जो है वो हम इसे किसी बॉर्डर लाइन या किसी डिवीजन के नाम पर रखें। बट एक सुरक्षा की दृष्टि से अगर देखा जाए तो सुरक्षा की दृष्टि से जो है भारत सरकार थोड़ी सी इस बात को लेकर के चिंतित है कि बहुत सारे इलीगल ट्रेड होते हैं या बहुत सारे लोगों का आवागमन होता है, नेचुरल बॉर्डर है तो कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो इसको फेंस किया जाएगा ना, इस पर रोक लगाने की बात की जा रही है कि जो म्यांमार के साथ हमारा बॉर्डर है उसको थोड़ा सा सुरक्षित करने की बात कर रही कर रहे हैं। आप न्यूज़ में भी देखेंगे तो हमारे जो गृह मंत्री साहब हैं, ठीक है, अमित शाह जी, तो उन्होंने जो है इस बात को कहा हुआ है। अगला जो देश भारत के साथ बॉर्डर शेयर करता है ना, यहाँ से भी क्वेश्चन बहुत सारे बन रखे हैं, भारत और Sri Lanka की सीमा, ठीक है। तो भारत का जो एक देश है भारत के बगल में जो कि मन्नार की खाड़ी से अलग होता है, मतलब कि the Gulf of Mannar and Palk Strait. अगर गल्फ की बात करें बच्चे तो कौन सी गल्फ है, मन्नार की खाड़ी है। और अगर जल संधि की बात करें तो कौन सी स्ट्रेट है, Palk Strait है। वैसे एक बात यहाँ पर हम आपको ज़रूर बताना चाहेंगे कि जब कभी भी जल संधि की बात होती है तो जल संधि का मतलब है जल को जोड़ेगा, और जब स्थल संधि की बात होगी, स्थल संधि की बात होगी, इसका मतलब है दो स्थलों को जोड़ेगा, ठीक है। देखो भाई, संधि का मतलब जोड़ना, जल मतलब जल को, स्थल मतलब जमीन के भाग को, संधि मतलब जोड़ना। तो जल संधि और स्थल संधि, इसी को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं, स्ट्रेट बोलते हैं ना। ज्योग्राफी पढ़ेंगे वर्ल्ड वाली तो बहुत सारे स्ट्रेट आपको मिलते हैं। आप डेविस स्ट्रेट देख लेते हैं जो कि लेब्राडोर सागर को ऊपर बैफिन की खाड़ी से जोड़ रहा होता है।
आप बेरिंग स्ट्रेट देख लेते हैं, ठीक है ना, अलास्का के पास जो पाई जाती है। ऐसे Palk Strait आप देखते हैं ना, बहुत सारे ऐसे स्ट्रेट हैं जिन्हें आप देखते हैं। और इसे आप इस्थमस बोलते हैं ना, स्थल संधि बोलते हैं। तो वह जल का भाग, जल का वह पतला सा भाग जो दो जलों को आपस में जोड़े, जैसे इधर भी वाटर हो और इधर भी वाटर हो और यहाँ पर जल का ही थोड़ा सा हिस्सा सकरा सा होता है, तो ये जल संधि है, क्योंकि जल संधि दो जलों को आपस में जोड़ रही है और इसके बगल अगर कोई दो देश हैं, जमीन है, लैंड है, तो उसे अलग कर रही है। तो इसका मतलब जल का वह सकरा सा भाग जो दो स्थलों को अलग करे और जलों को जोड़े, उसे जल संधि बोलते हैं। स्थल संधि का मतलब है, आप अगर नॉर्थ अमेरिका वाला मैप देखेंगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। यहाँ से पनामा स्थल संधि जो है वो साउथ अमेरिका को कनेक्ट करती है किससे, नॉर्थ अमेरिका से। तो जब हम पनामा स्थल संधि की बात करते हैं तो यहीं पर जो है कोलंबिया में ला करके इसे मिला दो। तो स्थल संधि मतलब दो स्थलों को जोड़े और दो जल को अलग करे, और जल संधि मतलब दो जलों को जोड़े और स्थलों को अलग करे। तो यहीं से एक बात आपको यहाँ पढ़नी है, पाक जल संधि। पाक जल संधि से क्या पता लगा कि दो जलों को जोड़ेगा और स्थलों को अलग करेगा, ठीक है। तो पाक जल डमरू मध्य जो है एक नैरो, एक छोटा सा पानी का वो है, सागर है मान लो, या चैनल की तरह मान लीजिए, ठीक है। Sri Lanka को अलग करता है किससे, भारत से। कैसे, ये देख लीजिए आप भाई, ये Sri Lanka वाला रीजन है और ये India वाला रीजन है, और बीच में जो जल संधि है वो कौन सी है, Palk Strait है। और इसी के बगल में ये जो खाड़ी है, ठीक है, तीन ओर से लगभग घिरा हुआ, जैसे बे ऑफ Bengal है वैसा ही Gulf of Mannar है ना, Gulf of Mannar. और इस तरफ अगर देखेंगे आप, इस तरफ तो बे ऑफ Bengal है और इस तरफ देखेंगे तो Gulf of Mannar है। तो बे ऑफ Bengal को Gulf of Mannar से कौन जोड़ रहा है, पाक जल संधि जोड़ रही है। या यूँ कहें कि पाक जल संधि वो क्या कर रही है, इसको इससे अलग हो रही है। जल संधि की परिभाषा क्या है, दो स्थलों को अलग करेगी और दो जल को जोड़ेगी, दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करेगी और दो लैंड मास को अलग करेगी, ठीक है। भारत में जो है Tamil Nadu तट पर Dhanushkodi, Dhanushkodi मतलब एक द्वीप है, पम्बन द्वीप ना, जो भारत का आखिरी हिस्सा पड़ता है, ठीक है। यहीं से आ, हमारी आ, जो पुराणों में मान्यता है, जब हम रामचरितमानस पढ़ रहे होते हैं तो निश्चित तौर पर सुंदरकांड के आखिरी जो अट्ठावन उनसठ दोहा है ना, उस वाले दोहे में देखेंगे तो आपको ये मिलता है कि भगवान राम जी ने जो है वो सीता जी को छुड़ाने के लिए Tamil Nadu से Dhanushkodi से लेकर के Sri Lanka तक जो है वो एक क्या कहते हैं ब्रिज बनाया था, और उस ब्रिज, ब्रिज को एडम ब्रिज भी कहा जाता है, ठीक है। तो आप देखेंगे तो उसी को कौन सा एडम ब्रिज या राम सेतु के नाम से जाना जाता है, ठीक है। 32 किलोमीटर्स दो द्वीपों के बीच की दूरी है, इसको आप चाहें तो इमेज में भी देख सकते हैं, ठीक है। ये पम्बन द्वीप है, ठीक है। ये रामेश्वरम, कई बार इस पे आप आ, क्या कहते हैं यात्रा करते हैं, मतलब जाते हैं वहाँ पर, जहाँ पर भगवान राम जी ने क्या करा था, पूजा अर्चना की थी किसकी, आ, क्या कहते हैं लॉर्ड शिवा की, ठीक है। तो रामेश्वरम आप वहाँ पर जा सकते हैं। रामेश्वरम से लेकर के Sri Lanka के बीच में ये जो ब्रिज दिखता है, इसी को कौन सा ब्रिज कहते हैं, एडम ब्रिज कहते हैं, आदम का ब्रिज कहते हैं। और या तो इसी को क्या कहते हैं हम लोग जो है राम सेतु के नाम से भी जानते हैं। हम लोग और जो है आगे अगर बात करें तो हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, major geological physical division of India. मतलब भारत जो है वो, भारत का जो विभाजन हुआ है वो कितने और भागों में हुआ है। मतलब ये बात तो आपने जान ही ली कि भारत के साथ म्यांमार की सीमा किस तरह से है, भारत के साथ Sri Lanka की सीमा कौन सी है, ये पाक जलसंधि कहाँ पे अवस्थित है, पाक जलसंधि किस दो वाटर बॉडी को जोड़ रही है, या पाक जलसंधि किस दो जो है द्वीप या लैंड मास को अलग कर रही है। जब हम भारत के भौतिक विभाजन की बात करें तो अब देखो यहाँ से कुछ बेसिक्स खत्म हो रहा है और अब यहाँ से भौतिक विभाजन जब हम लोग पढ़ेंगे तो एक एक चीज़ को ना डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। जैसे अगर माउंटेन पढ़ेंगे तो पूरा का पूरा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। जब हम प्लेन्स पढ़ेंगे तो प्लेन्स को डिटेल में पढ़ेंगे, डेक्कन प्लेटू पढ़ेंगे तो डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन अगर हम लोग भारत के बारे में ऐसा पढ़ें, मतलब भारत को किसी एक व्यक्ति को भेज दिया जाए और कहा जाए आप जो है वो कहाँ से, लद्दाख से लेकर के सीधे कन्याकुमारी तक जो है वो चले आइए, तो अगर वह व्यक्ति लद्दाख से लेकर के कन्याकुमारी तक आएगा, जम्मू कश्मीर से जो है उसके ऊपर लद्दाख अब तो डिवाइड हो गया है जम्मू कश्मीर और लद्दाख, लद्दाख रीजन से लेकर के अगर वो कन्याकुमारी तक आएगा तो उसको बहुत सारे अलग अलग फीचर्स दिखेंगे। मतलब जिस समय वो आ, क्या कहते हैं लद्दाख से आ रहा होगा उसको उसके पहले आ, क्या कहते हैं ट्रांस हिमालय वाला रीजन दिखेगा। ट्रांस हिमालय के बाद जो है वो बहुत सारी छोटी छोटी रेंज जैसे काराकोरम, लद्दाख, कैलाश मानसरोवर वाली रेंज ये दिख जाएगी। फिर आएगा तो ग्रेट हिमालयाज दिखेगा, मतलब मैं बात कर रहा हूँ माउंटेन्स दिखेंगे। और जैसे ही वो माउंटेन से होते होते शिवालिक तक आएंगे, शिवालिक के बाद वो जैसे ही आगे बढ़ेंगे तो उनको नदियों के प्लेन्स दिखेंगे, ग्रेट प्लेन्स ऑफ India. और जिस समय वो माउंटेन में होंगे बहुत सारी छोटी-छोटी घाटियाँ दिखेंगी, बड़ी घाटियाँ दिखेंगी, जैसे जम्मू कश्मीर की जो वैली है। तो अगर कोई व्यक्ति वो नॉर्थ से लेकर के साउथ तक की यात्रा करेगा तो यू विल फाइंड कि हर चीज़ें एक जैसी नहीं है, मतलब कि माउंटेन्स हैं और वो माउंटेन्स भी एक जैसे नहीं हैं। कुछ ऐसे माउंटेन हैं जो बहुत पुराने हैं, बहुत पहले बने हुए हैं, कुछ ऐसे माउंटेन हैं जो अभी बन रहे हैं। इसका मतलब है उनके टाइम में डिफरेंसेस होगा, उनके निर्माण के टाइम में डिफरेंस होगा। जो जितने पुराने रॉक सिस्टम होंगे हो सकता है उनके खनिज में भी जो पाया जाता है उसके डिफरेंसेस हो।
तो अगर कोई व्यक्ति लद्दाख से चला हुआ है और लद्दाख से आकर के वो आ, क्या कहते हैं Uttarakhand तक आता है तो उसको कहीं ना कहीं माउंटेन से उसकी मुलाकात होगी। Uttarakhand के बाद अगर आप आएंगे हरिद्वार के बाद तो आप देखेंगे वहाँ पर ग्रेट प्लेन्स आ जाएंगे, नदियों द्वारा बने हुए एक विशाल मैदान उत्तर में आपको मिल जाएंगे। ठीक है, कैसे बने हैं, क्यों बने हैं, भाबर क्या होता है, बांगर क्या होता है, खादर क्या होता है, ठीक है, सब पर बात होगी आगे चल के डिटेल में। लेकिन अगर वह व्यक्ति आगे आया तो उसे मैदानी क्षेत्र मिला होगा। अच्छा, वही मैदानी क्षेत्र कहीं कहीं क्या होगा, मान लो ये मैदानी क्षेत्र है तो कहीं कहीं इसकी ऊंचाई जो है थोड़ी सी ज़्यादा होगी। तो जब यही मैदानी क्षेत्र थोड़ा सा ज़्यादा ऊंचा है तो हम इसी को पठार कहते हैं, प्लेट्यू कहते हैं। कई बार आप पढ़ेंगे मालवा का प्लेट्यू, ऐसे करके जो वो चार पांच प्लेट्यू है ना, आप उन्हें भी आराम से पढ़ सकते हैं। तो इसका मतलब ग्रेट प्लेन्स दिखेंगे तो आपको वहाँ पर प्लेट्यूज भी दिखेंगे। ठीक है, ये अलग अलग स्ट्रक्चर्स हैं। और जैसे ही आप आगे आएंगे तो फिर आप कहीं ना कहीं विंध्यन और सतपुड़ा रेंजेस के पास आ जाएंगे और वहाँ का अलग फीचर आपको दिखेगा। ओल्ड माउंटेन्स हैं जो कभी बहुत बड़े हुआ करते थे, अब एकदम अवशिष्ट हो गए हैं, रेसिड्यू हो गए हैं। वहीं पर आपको कुछ धंसे हुए माउंटेन दिखेंगे जिन्हें आप ब्लॉक माउंटेन का नाम देंगे। मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि हर जगह एक जैसा मामला नहीं है। ऊपर के पर्वत अलग हैं, फिर बीच में प्लेन्स आया, उसके बाद के जो पर्वत हैं वो उनकी क्वालिटीज़ अलग है। फिर जैसे ही आगे बढ़ोगे आपको डेक्कन का प्लेट्यू मिल जाएगा ना, प्रायद्वीपीय भारत वाला, जहाँ पे अलग ही प्रकार की मिट्टी पाई जा रही होगी। ऐसे ही आप नॉर्थ ईस्ट में देखेंगे तो वहाँ की मिट्टी और इधर की मिट्टी में अंतर होगा। जहाँ पर कहीं एलुवियल सॉइल पाई जाती है तो कहीं पर लेटेराइट पाई पाई जाती है। भाई एलुवियल की बात करें तो अगर ये भारत का हिस्सा है तो ये अगर प्राइमरीली एलुवियल सॉइल से बना हुआ है तो ये पूरा जो है वो ब्लैक सॉइल से बना हुआ है। बहुत सारी ऐसी जगह हैं जो रेड और लेटेराइट सॉइल से बने हुए हैं। तो मतलब मैं ये कहना चाहता हूँ सर कि भारत जो है वो भौतिक रूप से अगर बांटा जाए तो कई भागों में डिवाइड किया जा सकता है। और इसको देखने से एक बात भी हमको पता लगता है कि अगर ये एक समय में ही बने होते, अगर पूरा भारत एक ही समय में निर्मित हुआ होता तो सबके फीचर्स लगभग एक जैसे होते। लेकिन क्योंकि हर चीज़ें टाइम टू टाइम बनती चली गई, कोई बहुत पहले बना हुआ है, कोई बाद में बना हुआ है, कोई आज भी बन रहा है, और इस तरह से इनके निर्माण के समय अलग अलग हैं और इस वजह से इनके फीचर्स भी अलग अलग हैं, इनकी क्वालिटीज़ भी अलग हैं, इनके सॉइल्स भी डिफरेंस डिफरेंट हो सकते हैं, इनके खनिज जो हैं वो डिफरेंट हो सकते हैं ना। तो वैसे ही अगर इसको कैटेगरी वाइज डिवाइड करें तो सबसे पहले हम लोग सबसे ऊपर हिमालयाज़ की बात करते हैं। भारत के भौतिक विभाजन में हिमालयाज जो है वो एक उसका भाग है। उसके बाद देखेंगे तो इंडो गैंजेटिक प्लेन, वही हम जिसे बोलते हैं क्या कि आ, मतलब ग्रेट प्लेन्स ऑफ India ना, भारत के जो प्लेन्स हैं उनकी बात हम लोग करेंगे, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे मतलब इंडो गैंजेटिक प्लेन में हम लोग बात करेंगे, जो डेजर्ट वाला रीजन भी है राजस्थान वाला, उसको भी देख लेंगे, क्यों वह डेजर्ट बन गया इस पर भी बातचीत कर लेंगे। तीसरी बात जो है हम बात करेंगे पेनिनसुलर प्लेटू, मतलब मैं वही डेक्कन प्लेटू की बात कर रहा हूँ, मतलब महाराष्ट्र से लेकर के वह भाग जो मेडागास्कर से टूट करके आकर के टेथिस सागर में कोलैब वो कोलाइड किया था, जिससे हिमालय का निर्माण हुआ। तो वो जो प्रायद्वीपीय वाला भाग है उस वाले भाग को देखेंगे जहाँ पर काली मिट्टी पाई जाएगी, ठीक है, वॉल्केनिक जो उससे बना हुआ था, ठीक है, रीयूनियन आइलैंड से जो है वोल्केनो वहाँ पे बना था पूरा डेक्कन प्लेटू, मतलब एक तरीके से वही माउंटेन टूटा, वो जो पत्थर था वो टूटा तो क्या हुआ, काली मिट्टी का निर्माण हुआ, जहाँ पे कपास आप उगाते हैं साउथ वाले भाग में India के, ठीक है। वही मिट्टी जिसे रेगूर आप कहते हैं ना, कई बार क्वेश्चन पूछा हुआ है कि काली मिट्टी को किस नाम से जाना जाता है, तो रेगूर कहा जाता है ना, हम डिटेल करेंगे वहाँ पे। चौथा जो पोर्शन है वो है कोस्ट लाइन, कोस्टल प्लेन्स, मतलब ये भारत का रीजन है तो इसके इसके इधर जो है कोस्टल प्लेन्स होते हैं। आपके पास अगर मैप है ना तो उस मैप को जो है भारत वाला हिस्सा खोलिए तो मैप को देख के कुछ बातें समझ में आती हैं। जैसे मैप में ना कहीं ना कहीं बहुत डार्क ब्राउन होगा, डार्क ब्राउन होने का मतलब है कि वो माउंटेन्स वाले चीज़ों को लोकेट कर रहा है। दो प्रकार का मैप, एक फिजिकल एक पॉलिटिकल। जिसमें नाम पढ़ने को मिल रहा होगा वो कौन सा है, पॉलिटिकल। जिसमें माउंटेन्स एंड बेज और लेक्स ये सब दिख रही होंगी वो कौन सा है, फिजिकल है। तो फिजिकल वाले मैप में देखो कहीं ना कहीं डार्क ब्राउन होगा, कहीं हल्का ब्राउन होगा, ठीक है। डार्क ब्राउन का मतलब है पर्वत हो गए ना, ऊंचे पर्वत हैं, और हल्का ब्राउन होने का मतलब है पठार वठार होंगे। कहीं पर आप देखोगे ना तो हरे हरे वहाँ पे कलर होंगे, तो ग्रीन होंगे, इसका मतलब है प्लेन्स है, वहाँ एग्रीकल्चर होता है ना, ऐसा समझ सकते हैं। फिर ऐसे ही जब कोस्टल एरियाज पर जाएंगे यहाँ पर, तो एक तो जहाँ तक भूमि होगी वो तो दिख ही रहा होगा, जहाँ तक भूमि होगी वो तो दिख ही रहा होगा, उसके बगल में क्या हो रहा होगा बच्चे, उसके बगल में थोड़ा सा पोर्शन पानी वाले में वाइट कलर का होगा। ऐसा ही देखेंगे ना तो थोड़ा सा ऐसे बना होगा और हल्का वाइट। देखो अगर अगर मान लो वाटर को देखो और वाटर जो है बहुत ग्रीन दिखे, मतलब नीला दिख, वो ब्लू दिख रहा हो, इसका मतलब गहरा जल है, लेकिन हल्का वाइट वाइट कलर का दिखे इसका मतलब उतना गहरा नहीं है। तो जैसे ये मेन लैंड है तो मेन लैंड के इस वाले पोर्शन में देखोगे ना तो हल्का वाइट वाइट दिखेगा, और ये वाइट दिखने का मतलब है यहाँ गहराई ज़्यादा नहीं है, इन्हीं को आप बोलते हैं कोस्टल प्लेन्स, राइट। तो कोस्टल प्लेन्स वाले एरिया है उसको भी हम लोग पढ़ेंगे। इसके साथ ही साथ इंडियन आइलैंड्स जो लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार वाला रीजन है, लक्ष्य लक्षद्वीप की जब बात करेंगे तो वहाँ पर हम लोग बात करेंगे कोरल द्वीप की जो मूंगे से बने हुए हैं, और जो हम लोग बात करेंगे कहाँ पर, अंडमान निकोबार में, तो हम वोल्केनो द्वीप की बात करेंगे।
ठीक है, तो जैसे लक्षद्वीप आइलैंड्स हो गए, ऐसे ही जो है यूरेशिया और जो इंडियन प्लेट है उसके टकराव की स्थिति कैसे बनी और कैसे हिमालय का निर्माण हुआ ना, ये सब बातें भौतिक डिवीज़न में जो है वो रखे गए हैं। तो ये प्राइमरली पाँच डिवीज़न है जिन पर हमें आपसे बात करनी है। ठीक है, आगे के लेक्चर में इनको डिटेल करते हुए चलेंगे, बहुत ज़रूरी हैं, अच्छे भी हैं, मज़ेदार हैं और सबसे बड़ी बात परीक्षाओं के लिए बहुत ज़रूरी है ना, आपको बहुत अच्छे से समझ में आता जाएगा। अगर भारत को परसेंटेज वाइज डिवाइड करें तो हम लोग देखते हैं प्लेन्स हमारे यहाँ कितने परसेंट है, 43% जो है वो प्लेन्स है। ठीक है, 29.3% क्या है माउंटेन्स और हिली एरियाज हैं, और 27.7% लगभग जो है वो पठार हैं जो कि ज़मीन से थोड़े ऊपर, देखो लिखा हुआ है 300 से 900 metre above the sea level, right. तो जैसे ही हम लोग बात करते हैं, ये तो बताया गया है कि उनकी संरचना में बहुत अंतर है, इसीलिए उनके खनिज में अंतर है। ये आपके लिए इमेज लाई गई है ढूंढ करके, ये देखिए माउंटेन्स के फीचर्स, ये आपके प्लेन्स के हो गए, ये आपके प्लेट्यूज के हो गए। ठीक है, तो इस तरीके से जो है आप चीज़ों को समझ सकते हैं। हाँ, ये चीज़ अब बताया ही गया है कि जैसे जैसे स्थल आकृतियाँ क्या होती हैं वो कहीं ना कहीं वहाँ के रहन सहन को प्रभावित करती हैं, और जब स्थल आकृति वहाँ के रहन सहन को प्रभावित करेगी, क्योंकि जैसा रहन सहन Uttar Pradesh का है वैसा Uttarakhand का नहीं है, वहाँ के हिली एरियाज टेरेन अलग हैं, वहाँ की, वहाँ के काम अलग हैं, वहाँ के कल्चर अलग है ना, ये सब चीज़ें जो है थोड़ी सी आ, मतलब मतलब डिफरेंसेस के बात कर रहे हैं कि जैसी स्थल आकृति होती है उसकी जलवायु, वहाँ के जो प्राकृतिक संसाधन है ना, उन सब चीज़ों का फ़र्क पड़ता है कि हम कैसे वहाँ का जीवन जिएंगे। तो इसी तरीके से कई बार वहाँ पे खनिज के भी डिफरेंसेस मिलते हैं कि यहाँ अलग प्रकार का खनिज होगा, कहीं पर अलग प्रकार के खनिज होते हैं, जहाँ जैसे खनिज होंगे वहाँ वैसी फैक्ट्रीज होंगी, वहाँ वैसे वर्कर्स का एम्प्लॉयमेंट होगा। तो स्थल आकृतियाँ डिफरेंट होती हैं, क्लाइमेट डिफरेंट होता है, तो हमारे कल्चर भी तो डिफरेंट होते हैं, हमारे खनिज भी डिफरेंट होते हैं ना। ये बातें जो है वो की गई। एक बहुत ज़रूरी, वैसे यहाँ से बहुत बार प्रश्न आया है, एक बार आज अगर थोड़ा सा ध्यान देके पढ़ लोगे तो हमेशा ही जो है ये ज़रूरी प्रश्न है, कई बार पूछा जाता है कोरल के बारे में। तो अगर हम लोग कोरल्स के बारे में बात करें, ठीक है, जिन्हें आप हिंदी में क्या बोलते हैं, मूंगा बोलते हैं, वैसे कोरल्स को ही इंडिकेटर कहा जाता है। जैसे लाइकेन को इंडिकेटर कहते हैं ना, किसका, वायु प्रदेश प्रदूषण का, लाइकेन्स वायु प्रदूषण के इंडिकेटर होते हैं, एयर पोल्यूशन के। वैसे ही ये जो कोरल्स होते हैं ना, ये इंडिकेटर कहलाते हैं किसके, टेम्परेचर के, तापमान के ये सूचक हैं। कई बार अगर कोरल्स की डेथ होने लगती है या कोरल ब्लीचिंग होने लगती है ना, कई बार ये शब्द आपको बहुत बार परीक्षाओं में मिलेगा, कोरल ब्लीचिंग क्या होती है। तो कोरल ब्लीचिंग क्या है कि कोरल्स का वाइट हो जाना ना, कोरल्स एक्चुअली सच में वाइट ही होते हैं, उनके ऊपर जो है जूजैंथेल बैठा होता है। जूजैंथेल का मतलब है कि एक तरह से एल्गी मान लीजिए, काई।
तो वाइट कलर का कोरल है, अब उसको कोरल को क्या है, भोजन बनाने के लिए फोटोसिंथेसिस करना है, लेकिन वाइट कलर का होने के कारण उसका फोटोसिंथेसिस वो प्रक्रिया हो नहीं पाती, तो वो ना एक सहजीवी संबंध के रूप में किसी आ, क्या कहते हैं शैवाल के साथ बैठ जाता है। प्रवाल और शैवाल का सहजीवी संबंध हो जाता है। प्रवाल का कलर जो है, शैवाल का कलर अब अलग अलग होता है, कभी रेड होता है, कभी जो है ग्रीन होता है, ये अलग से कलर के होते हैं और कलर के कारण इनका क्या होता है, फोटोसिंथेसिस में ये योग्य होते हैं। जब प्रकाश संश्लेषण करेंगे तो भोजन बनाएंगे, और भोजन बनाएंगे तो भैया किसको मिल जाएगा, कोरल को भी खाने को मिल जाएगा। तो एक तरीके से कोरल उन्हें रहने के लिए जगह दे देता है और शैवाल जो है वो उन्हें बना करके भोजन दे देते हैं। इसीलिए कोरल्स यूजुअली अलग अलग कलर के बहुत सुंदर दिखते हैं। आप अलग अलग, जैसे मन्नार की खाड़ी में आप जाओ तो वहाँ पे बहुत सुंदर सुंदर कोरल्स आपको मिल जाएंगे ना। टूरिज्म के लिए इसको लोग प्रमोट भी करते हैं। लेकिन अगर समुद्र का तापमान औसत से ज़्यादा हुआ, समुद्र का तापमान जैसे ही औसत से ज़्यादा होगा तो ये कोरल्स के ऊपर जो बैठा हुआ शैवाल है ना वो भाग जाएगा, और अगर शैवाल भाग जाएगा तो कोरल्स फिर से वाइट हो जाएंगे। और इसी प्रक्रिया को बोलते हैं कोरल ब्लीचिंग हो गई। कोरल ब्लीच कर गया, इसका मतलब कोरल कोरल जो है वाइट हो गया। रीज़न क्या है, उसके ऊपर का शैवाल जो है वो भाग गया अथवा मर गया। और अगर इनको दूसरा शैवाल जल्दी नहीं मिला तो कई बार क्या होता है, इनकी डेथ हो जाती है। इनके मरने की विधि में एक चीज़ बड़ी आ, मतलब रहस्यमयी और मतलब आप समझ सकते हैं, ये कैल्शियम कार्बोनेट से बने होते हैं। ये क्या करते हैं, अक्सर मरते हैं तो एक के ऊपर एक ऐसे मरते मरते धीरे धीरे इनकी एक आकृति ना कई वर्षों, हज़ारों वर्षों के बाद पानी के ऊपर आ जाती है, जिन्हें आप कोरल द्वीप के नाम से जानते हैं। भारत में जो लक्षद्वीप है ना, या अरब सागर में जो द्वीप समूह है, वो कोरल से ही बने हुए हैं। ठीक है, इस बात को थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। ये चीज़ें आपको समझाई गई हैं कि कोरल क्या होते हैं। ठीक है, और ये शैवाल के साथ जो है वो हल्के पानी में रहते हैं, उथले पानी मतलब कि जहाँ पे बहुत डेप्थ नहीं होता। ठीक है, रीज़न क्या है ये देखिए, ये दिया हुआ है कि वो क्या करते हैं, एक अच्छी टाई में रहते हैं, वो फीड कोरल को फीड करते हैं और वो उन्हें रहने का स्थान देते हैं। जूज़ैंथेल को क्या करते हैं, ये स्थान दे देते हैं, और कोरल्स को क्या मिल जाता है, कोरल्स को आ, खाना मिल जाता है, और जो जूज़ैंथेल है उनको क्या मिल जाता है, वहाँ रहने की जगह। मतलब ऐसे मानो वाइट कलर के कोरल हैं, खुद खाना बना नहीं सकते, एक व्यक्ति से दोस्ती कर ली है और वो व्यक्ति खाना बनाएगा और उसी का जैसा कलर होगा वैसा ही कोरल का कलर दिखेगा। ठीक है, एल्गीज तो अलग अलग प्रकार के होते हैं, कभी हरे होते हैं, कभी नीले होते हैं, कभी रेड होते हैं। रेड सी क्यों रेड है ना, इसीलिए क्योंकि वहाँ की एल्गीज कैसी हैं, रेड कलर की हैं। ये देख सकते हैं आप ना कितने ब्यूटीफुली, मतलब एन ब्यूटीफुली डेकोरेटेड। आप इससे ना टूरिज्म भी प्रमोट कर सकते हैं, करते भी हैं जहाँ पे इनकी सुविधा है वहाँ पे। ठीक है, और कोरल रीफ के बारे में मैंने आपको बताया कि वो क्या होता है, एक दूसरे के ऊपर ऐसे मरते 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 मरते, और थोड़े दिन में नहीं होगा, कई हज़ारों वर्षों में अगर वह सब वो जो द्वीप है बढ़ते बढ़ते कहाँ आ गया, पानी के ऊपर आ गया।
तो उसी को हम आइलैंड्स कहेंगे। और वो आइलैंड कैसे बना हुआ है? कोरल से बना हुआ है, ठीक है। तो कोरल के बारे में मुझे लगता है इतनी बात आपको अच्छे से समझ में आनी चाहिए। किसके इंडिकेटर होते हैं? तो ये इंडिकेटर होते हैं भैया किसके? तापमान के, टेम्परेचर के। टेम्परेचर बढ़ने से क्या होता है? कोरल ब्लीचिंग हो जाती है ना। कोरल ब्लीचिंग में वाइट कलर हो जाता है किसका? कोरल का, जो पहले से था बस उसके ऊपर का एल्गी भाग जाता है। भारत में प्रवाल द्वीप कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, अगर ये प्रश्न पूछा जाए तो भारत में प्रवाल द्वीप की कुछ लोकेशन है, उसको थोड़ा सा ध्यान रखेंगे ना। कच्छ की खाड़ी में प्रवाल भित्तियां पाई जाती हैं। कच्छ की खाड़ी मतलब वही रन ऑफ कच्छ, गुजरात वाला रीजन। मन्नार की खाड़ी मतलब जो अभी हम लोग पढ़ रहे थे Sri Lanka के और भारत के बीच में जो है। पाक जल पाक की खाड़ी ना, ये अंडमान और निकोबार द्वीप और लक्षद्वीप द्वीप समूह सहित कई क्षेत्रों में पाया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर देखा जाए तो भारत में प्रवाल जो है वो एक से ज़्यादा जगहों पर उपस्थित है। कई बार पूछ लेता है कहाँ पाया जाता है और कहाँ नहीं पाया जाता है ना, ऐसे भी क्वेश्चन बन जाते हैं। अच्छा, भारत में प्रवाल भित्तियों के प्रकार, अब आप जितना शैवाल के बारे में और प्रवाल के बारे में यहाँ पढ़ ले रहे हैं ना, ये मतलब कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है, इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। परीक्षा आप कोई भी देंगे लेकिन इससे ज़्यादा इन्फो की आवश्यकता नहीं होती। तीन प्रकार के जो है वो कोरल्स का द्वीप जो बनता है वो होता है। ये तीनों प्रकार में देखो, एक जिसे बोलते हैं फ्रीजिंग रीफ, एक को बोलते हैं बैरियर रीफ और एक को बोलते हैं एटोल ना। ये ये कई बार एटोल करके जो है खूब एग्जाम्स में कवर किया गया है। एटोल का जब जब बात हो तो हम लोग बात कर रहे हैं द्वीप समूह की, जो किससे निर्मित है, वो निर्मित है कोरल से या मूंगे से बने हुए द्वीप हैं। आप कहेंगे सर इसमें कुछ अंतर है। सबसे पहला अंतर तो है कि ये तट से कितने दूर है इसमें। नंबर दूसरा अंतर है कि कितने गहरे पानी में है इसमें, और नंबर तीन इनके शेप को ले लेकर के जो है वो इनमें अंतर होता है। आइए हम आपको दिखाते हैं। अगर फ्रीजिंग रीफ के बारे में बात करें तो ये देखिए तट है, इस तट से बहुत पास में पाए जाते हैं और बहुत उथला जल होगा, मतलब कि बहुत गहरा नहीं होगा, और कुछ इस तरीके से फैले होंगे ना। ऐसे फैले हुए जो मूंगा हैं, कोरल्स हैं, उनको क्या कहा जाता है, उन्हें फ्रीजिंग रीफ कहा जाता है, ठीक है। अगर बैरियर रीफ के बारे में बात करें तो बैरियर रीफ क्या होते हैं, ये जो पूरा का पूरा वो है तट है, उसी के समानांतर देखो बना हुआ और बीच में एक गहरा जल है, ठीक है, तो इसे बैरियर रीफ कहते हैं, जो कि समानांतर चलेगा किसके, तट के। तीसरी बात, आपको कई बार इस तरह का शेप दिखता है, ये शेप जरूरी नहीं कि ऐसा हो, अंडे आकार का भी हो सकता है, ठीक है, और ये धीरे धीरे जो है वो बन करके द्वीप समूह के रूप में आगे आ सकता है। तो ये जो है इसको एटोल कहते हैं। इस वाले को जो है हमने बैरियर रीफ कहा है, बैरियर की तरह काम कर रहा है, और इधर देखें तो फ्रिजिंग द्वीप जो है रीफ कहा जाता है। अब इस लाइन को पढ़ेंगे तो समझ में आ जाएगा। फ्रिजिंग रीफ किसे बोलते हैं, महाद्वीप के पास विकसित होता है, ठीक है, और तट रेखा के करीब रहते हैं।
छोटे छोटे रीफ होते हैं, उथले लगून द्वारा तटरेखा से अलग होते हैं। इसका मतलब है कि अगर यहाँ पर बने हुए हैं, यहाँ पर तट है, तो यहाँ बहुत हल्का सा पानी होगा, बहुत गहरा जल नहीं होगा। बैरियर रीफ के बारे में बात की जाए तो ये महाद्वीपीय सेल्फ पर अब तटीय पाए जाते हैं, मतलब तट के ही ऐसे ऐसा वो है तो ऐसे ही जो है इनका भी निर्माण होगा। और बीच में जो है गहरा जल होता है, देखिए बीच में गहरा और चौड़ा लगून भी बनता है। लगून लेक क्या है, हम लोग रिवर पढ़ते समय इस पर और डिटेल कर लेंगे। एटोल मैंने बता ही दिया, ठीक है, गोलाकार या अंडाकार आकार के होते हैं, ठीक है। तो इमेज से पूरी चीज़ें स्पष्ट है मुझे लगता है। अब आपको कोरल्स के बारे में बहुत समस्या नहीं होनी चाहिए। हाँ, यहाँ से प्रश्न बनता है कि कोरल डेवलप कब होते हैं। तो कोरल जो डेवलप होते हैं ना, उसके लिए एक मतलब नियत चीज़ें चाहिए होती हैं। जैसे पहला कि जल बहुत गहरा नहीं होना चाहिए, अगर जल गहरा होगा तो वहाँ पे कोरल्स नहीं पाए जाएंगे, ठीक है। तो पहली चीज़ तो यहाँ पर है कि कोरल को उथला पानी चाहिए। दूसरी बात है स्वच्छ पानी चाहिए। अच्छा, दूसरा है अर्ध कठोर या कठोर सतह होनी चाहिए, मतलब कि आ, ये समझ लीजिए साफ पानी चाहिए, मतलब बहुत पॉल्यूटेड अगर वाटर होगा तो जो है वो मर जाएंगे, कोरल वहाँ पर पनप नहीं पाएंगे या वहाँ पे उनका डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा, ठीक है। इनको थोड़ी सी सलाइन कंडीशन भी चाहिए, ठीक है ना। सलाइन कंडीशन का मतलब है थोड़ा सा पानी जो है वो खारा होना चाहिए, जिससे ये अपनी चीज़ों को डेवलप करते हैं। तो ये कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं। इस ये तो मतलब चलो लक्षण है ही कि कोरल कहाँ पे डेवलप होंगे। पोषक तत्व की भरपूर आपूर्ति, वो तो कारण ही है कि ये जहाँ पर होते हैं लहरें वहाँ से जब आती हैं तो ये अपने मतलब समुद्री जल में जब पनपते हैं, समुद्री लहरें पोषक तत्वों की निरंतर आपूर्ति का समर्थन करती रहती हैं, ठीक है। तो इनमें जो है पो, पोषण खूब होता है। कई बार ना लोग इसे आ, मतलब यूज़ करते हैं भोजन के रूप में भी, ठीक है ना, मतलब उसके जो शैवाल होते हैं उन्हें। अगर हम लोग बात करें, ये सबसे ज़रूरी ना एक चीज़ यहाँ पर आवश्यक है, वो है टेम्परेचर। औसत तापमान 20 से 22 डिग्री का ही होना चाहिए। अगर 20 से 22 डिग्री से ज़्यादा इसका तापमान होगा तो कोरल ब्लीचिंग प्रारंभ हो जाएगी। और कई बार जब ऐसी स्थिति आने लगती है तो सरकार को ध्यान रखना पड़ता है, देश में इस बात पर चर्चा करनी पड़ती है कि तापमान बढ़ रहा है और कोरल ब्लीचिंग हो रही है। आप अगर ऑस्ट्रेलिया के बारे में पढ़ें तो ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर है, एक बहुत लंबी जो है वो बैरियर रीफ है, कोरल से बना हुआ द्वीप है, ठीक है। तो टेम्परेचर बहुत ज़रूरी चीज़ है। क्या क्या आवश्यक हो गया? नंबर एक, औसत तापमान होना चाहिए। नंबर दो, स्वच्छ जल होना चाहिए। नंबर तीन, गहरा बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए ना। नंबर चार जो है वो ये इंडिकेटर होते हैं किसके? तापमान के। तापमान बढ़ा नहीं कि कोरल ब्लीचिंग होनी प्रारंभ हो जाएगी। ये जो जो ब्यूटी दिख रही है ना, ये कोरल्स की वजह से है, ठीक है, ये कोरल्स की वजह से। इनका अपना कलर है, लेकिन ये ब्यूटी आप देख रहे हैं। आप कभी घूमने जाएँ तो कोरल द्वीप पर जो है वो ये सुंदरता दिखती है। आपको ऑक्सीजन का मास्क लगा देंगे और आपको ज़मीन के अंदर ले जाएंगे। अभी कुछ दिन पहले हमारे प्रधानमंत्री जी जब लक्षद्वीप को प्रमोट कर रहे थे तो वहाँ पे ये चीज़ें आपने देखी होंगी। तो मुझे लगता है आज की क्लास में जो भी आपने पढ़ा वो चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। कोरल्स क्या होते हैं ये भी समझ में आए होंगे। इसके पहले जो बॉर्डरिंग स्टेट थे हमारे, जो, जो कंट्रीज़ थी उनके जो बॉर्डर थे उस पर भी आपकी समझ ठीक बनी होगी। इस तरीके से आज वाली क्लास में हम बेसिक्स को कंप्लीट कर देते हैं और बेसिक्स के बाद हम अब हम लोग जो है वो रॉक सिस्टम को पढ़ेंगे ना, कैसे रॉक सिस्टम कौन से अलग-अलग होते हैं। उसके बाद हम लोग हिमालय के बारे में बात करेंगे या हम लोग शुरुआत हिमालय से करेंगे, रॉक सिस्टम को बाद में पढ़ लेंगे। जैसा भी होगा इसके आगे के वीडियो में हम लोग आगे बढ़ेंगे। एक और बात, क्वेश्चन जो है आज वाले लेक्चर में नहीं है तो कल वाले लेक्चर में हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चंस जो आज वाले लेक्चर का मिसिंग है कल वाले का वो साथ में कर लेंगे। ठीक है, कैसी लग रही है आपको क्लास ज़रूर बताइएगा। कमेंट एक अच्छा सा करिए अगर आपको अच्छा लग रहा है, या कोई सजेशन भी आप देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद, कल मिलेंगे।